हेलो फ्रेंड्स, मैं Preety आज आपके लिए Agronomy पार्ट से jute crop लेकर आई हूँ, जो नेमराज सुंडा से हम कवर कर रहे हैं। तो जो जूट है इसका साइंटिफिक नेम होता है कॉर्करस स्पीसीज, फैमिली इसकी होती है टिलिएसी। ये इम्पॉर्टेंट फाइबर क्रॉप होता है और इसमें जो एरिया और प्रोडक्शन जो होता है इंडिया में पहला नंबर है एरिया प्रोडक्शन में जूट में पूरे वर्ल्ड में। और इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा एरिया प्रोडक्शन कहाँ होता है? वेस्ट बंगाल के अंदर। दो स्पीसीज होती हैं, एक तो ऑलियोटोरिस की और एक कैप्सुलैरिस की। जो ऑलियोटोरिस है हम इसको मेथ पार्ट भी बोल सकते हैं या तोसा बोल सकते हैं। जो कैप्सुलैरिस है उसको हम वाइट जूट या दूसरा नाम हो सकता है टीटा। जो ऑलियोटोरिस है कैप्स मतलब कॉर्करस ऑलियोटोरिस, ये वेलड्रेन हाईलैंड पर ग्रो करता है। और जो कैप्सुलैरिस है इसमें एक ग्लाइकोसाइड होता है वो कॉर्करिन प्रेजेंट, कॉर्करिन नाम से। जो कैप्सुलैरिस है इसमें 70% एरिया कवर करता है कैप्सुलैरिस का, और एक जूट का जो वेट होता है वो 180 किलो होता है। आपको याद होगा कि मतलब एक बेल कॉटन की अगर बात करें तो एक बेल में उसमें 170 किलो होता है, लेकिन जूट में देखिए तो 180 किलो होता है। अगर सीड रेट की बात करें तो इसमें 6 से 8 किलो पर हेक्टेयर होता है। हार्वेस्टिंग अगर देखें इसकी तो नॉर्मली क्या होता है, अच्छे अगर हमें जूट चाहिए तो हम साढ़े चार महीने में इसको मतलब काट लेते हैं। बट नॉर्मली क्या होता है, ऑप्टिमम टाइम लोग कब काट देते हैं, 3 महीने में ऑप्टिमम टाइम है ये, मतलब 90 दिन। इस स्टेज पे मतलब जो पैदावार होगी ना वो मतलब जो प्रोडक्शन होगी वो इतनी मतलब अच्छी नहीं आएगी, लो आएगी। तो हमें, हमें अच्छी क्वालिटी फाइबर लेने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, साढ़े चार महीने के लिए वेट करो और जब उसको काटो 135 से 140 दिन, मतलब यही है। इसके बाद वेट अ मोमेंट, मैं नेक्स्ट स्लाइड दिखा देती हूँ। तो इसमें हमने कहा क्वालिटी फाइबर लेने के लिए, क्वालिटी फाइबर लेने के लिए हमें 135 से 140 दिन में हमें हार्वेस्टिंग करनी है। रिबनिंग की बात करें, रिबनिंग में ये सबसे पहले चाइना में प्रैक्टिस करा गया था और ताइवान में। इसमें होता क्या है, इसमें पीलिंग करी जाती है, जो हमारा बार्क होता है ना, उसकी पीलिंग करी जाती है। जैसे जो ग्रीन प्लांट्स हैं, जो छिलका होता है तो उसको निकाल लेते हैं, पीलिंग कर देते हैं उसकी, और उसको काट कर हम एक बंडल बना लेते हैं रिबन्स का। तो फिर उन बंडल्स को हम क्या करते हैं, रैटिंग करी जाती है। रैटिंग का मतलब होता है कि जो माइक्रोब्स हैं वो उसको डिकम्पोज करते हैं, जो भी उसको मतलब जो फाइबर होता है ना, उसको जो बैक्टीरिया होते हैं, माइक्रोब्स जो होते हैं, मतलब फंगस, बैक्टीरिया, ये क्या करते हैं, उस उस जो फाइबर को, जो हमने रिबनिंग के बंडल बनाए हैं, उस फाइबर्स को लूज़ करता है वो डिकम्पोजिशन से। और जो रैटिंग है, इस, ये इसको हम रैटिंग बोल बोलते हैं। ये मतलब कितने दिनों में होता है ये रैटिंग प्रोसेस? ये एक महीने ले लेता है, मतलब आठ से तीस दिन के बीच बीच में ये रैटिंग प्रोसेस चलता है। इसके लिए हमें कैसा स्लो मूविंग क्लियर पानी चाहिए ताकि अच्छी रैटिंग हो, अच्छी डिकम्पोजिशन हो। तो हम जो भी धीरे धीरे जो साफ़ पानी होता है वो इसके उसमें डाल देते हैं। रिबनिंग जो बंडल्स होते हैं, जो रो बार के बंडल होते हैं, वो हम साफ़ पानी में डाल देते हैं ताकि अच्छी रेटिंग हो। जितना अच्छा पानी होगा उतनी अच्छी रेटिंग होगी। और इसका जो ऑप्टिमम टेम्परेचर है वो 34 डिग्री सेल्सियस होता है। ऑप्टिमम टेम्परेचर जो रैटिंग होती है, जो डिकम्पोजिशन होती है फाइबर की, उसके लिए कितना टेम्परेचर चाहिए होता है? 34 डिग्री सेल्सियस। तो एक बार मैं आपको रिवाइज़ कराती हूँ। ये तो हमने, मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया इसमें यही है। अब मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस बताती हूँ इसमें। वेट अ मोमेंट। तो इसमें से आ, आता है, देखो फ्रेंड्स, इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन यही आएगा कि साइंटिफिक नेम इसका कॉर्करस स्पीसीज होती है, फैमिली लीएसी होती है, और फर्स्ट रैंक होती है इंडिया का होता है फर्स्ट रैंक, और वेस्ट बंगाल एरिया प्रोडक्शन में सबसे पहले है नंबर पर, और ओलियोटोरिस कैप्सुलैरिस, और कैप्सुलैरिस में कोरकरिन प्रेजेंट होती है। किसको बोल, टो, टोसा किसको बोला जाता है? ये ओलियोटोरिस को बोला जाता है, कैप्सुलैरिस बोला जाता है टीटा को। सत्तर परसेंट एरिया कवर करता है। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। 180 किलो एक बेल का वेट कितना होता है? 180 किलो। सीड रेट कितना होता है? छः से आठ। हार्वेस्टिंग जो टाइम होता है 90 डेज ऑप्टिमम जो टाइम है, लेकिन क्वालिटी बेस्ट किसमें होती है? साढ़े चार महीने बाद, थर्टी फाइव से वन फोर्टी फाइव डेज़ के बाद। उसके बाद बोलेंगे, एक मिनट, उसके बाद सीधा क्वेश्चन देंगे कि कहाँ पर कॉमन है ये प्रैक्टिस, चाइना में और ताइवान में। डेफिनेशन कोई नहीं पूछता। आफ्टर that वो पूछेंगे कि कितने दिनों में कंप्लीट होती है रैटिंग, आठ से तीस दिन। और कितना टेम्परेचर चाहिए, ये थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस चाहिए होता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये जो डायरेक्टली पूछते हैं। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। टिल then bye bye. और मैं नई जो वीडियो होगी उसमें पटैटो क्रॉप लेकर आऊँगी। तो टिल then bye bye.